हेलो दोस्तों, good morning and welcome to studyiq। एक बार जल्दी से जितने भी लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं मुझे बता देंगे कि ऑडियो वीडियो अच्छे से आ रहा है कि नहीं, ताकि जब सेशन आप तक पहुंचे तो ऑडियो वीडियो अच्छे तक आप तक पहुंचता रहे। तो जितने भी लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं, आज हम लोग 27 तारीख के दिन आज के Current Affairs के ऊपर बात करेंगे। क्या-क्या ऐसे महत्वपूर्ण Current Affairs हुए जो हमारे एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो 7 तारीख, और मैंने अभी एक अपने टेलीग्राम पे पोस्ट डाला था कि कंसिस्टेंसी मतलब निरंतरता बहुत जरूरी है, है ना। आपको लगातार पढ़ना, लगातार दिनों तक पढ़ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इसीलिए रोज 7 बजे आपको यहाँ पर डेली पढ़ना है, और ये क्लास मिस करने का मतलब है आप बहुत सारी चीजें आपकी लाइफ से स्किप हो सकती हैं जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। कल हम लोगों ने MCQs डिस्कस नहीं किया था, तो आज बहुत अच्छा जरिया है कि हम लोग आज MCQs को डिस्कस करें। लेकिन आगे बढ़ने से पहले जो रिपब्लिक डे था, आज हमारे Current Affairs में बहुत सारी चीजें रिपब्लिक डे से है। लेकिन अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो रिपब्लिक डे की जो सेल है वो आज समाप्त हो रही है। मतलब आज के बाद ये जो हमारे कीमतें हैं हर एक बैचेस की वो बढ़ जाएगी। ठीक है, चाहे वो, अ, pcs के हो या टेस्ट सीरीज हो या बाकी के हमारे कोई भी बैचेस हो, studyiq में आज के बाद ये कोर्सेज की फीस बढ़ जाएगी। तो आप पीसी लाइव कूपन कोड का इस्तेमाल करिए, पीसी लाइव कूपन कोड, और हमारे हर एक कोर्सेज में एनरोल करने के बाद स्पेशल डिस्काउंट पाइए। तो जल्दी से एनरोल करिएगा आज के आज, क्योंकि आज के बाद ये हमारे वैलिडिटी देखिए यहाँ पर लिखा हुआ समाप्त हो जाएगी। चलिए तो शुरू करते हैं। सबसे पहले कल जो हमने आपको पढ़ाया था, सडनली जो है वो, अ, सर्वर इशू हुआ और हमारी क्लास रुक गई थी। आज ऐसा ना हो। इसी के अलावा <clears throat> हमारी आवाज क्लियर नहीं आ रही है, ऐसा, आ, ब-, बोल सकते हैं कि खान साहब बोल रहे हैं, क्या सही बात है? क्या आवाज ऑडियो वीडियो सबको सही आ रही है? तो जल्दी से मुझे एक बार बता देंगे कि ऑडियो वीडियो सबको अच्छे ढंग से आ रही है कि नहीं। ठीक है, तो यहाँ पे सभी लोग बोल रहे हैं सर ऑडियो वीडियो, क्योंकि मेरे को तो यहाँ पे बिल्कुल अपनी हाई फ्रिक्वेंसी की ऑ-, ऑ-, ऑडियो दिखाई दे रही है। जरा मुझे एक बार बता देंगे सभी लोगों को ऑडियो वीडियो अच्छे से आ रही है कि नहीं? सर क्लियर है। चलिए तो शुरुआत करते हैं MCQs की, और सबसे पहला क्वेश्चन है, हमारे यहाँ पे प्रसन्ना बी वराले जी की नियुक्ति की गई है सीजीआई के द्वारा। अब यहाँ पे जो संख्या बढ़ करके 32 हो गई, 31 हो गई है। हमारे यहाँ पे जो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश है वो आर्टिकल नंबर 124 के तहत राष्ट्रपति के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं। केवल एक सही है, केवल दो सही है, दोनों सही है, दोनों में से कोई सही नहीं है। चलिए आगे यहाँ पर चलेंगे। हाँ खान साहब, आप अपने थोड़ा सा, अ, मतलब अपना वॉल्यूम स्पीकर का या हेडफोन का थोड़ा सा एडजस्ट करिए, क्योंकि मुझे लगता है कि सही आ रहा है।
यहाँ पर जितने भी लोग बोले हैं कि सर यहाँ पे जो सही जवाब होना चाहिए, chief justice of India appoint करते हैं, संख्या बढ़कर के 33 जजेस हो चुकी है और एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हो चुकी है, मतलब टोटल 34 जजेस हो चुके हैं। तो ये स्टेटमेंट गलत है। 124 के खंड 2 के तहत हमारे सुप्रीम कोर्ट के जजेस का अपॉइंटमेंट है। दो नंबर केवल सही है, दो नंबर के ऊपर टिक करना है, जवाब सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, हमारे यहाँ पर 12 जो उत्पाद है ये ज्योग्राफिकल इंडिकेशन दिए जा चुके हैं अरुणाचल प्रदेश को कल के कल। ये 12 मिलने के बाद टोटल जीआई टैग हो चुके हैं अरुणाचल प्रदेश में 11, 12, 13 या 18। कितने जीआई टैग हो चुके हैं टोटल अरुणाचल प्रदेश में? तो याद रखिएगा हमने कल आपको जीआई टैग्स बताए थे अरुणाचल प्रदेश के, एक ही दिन में 12 जीआई टैग मिले, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ा नंबर है। पहले इनके पास 6 थे और अब बढ़ करके हो चुके हैं 18, तो टोटल 18 हो चुके हैं, 12 प्लस 6 इज इक्वल टू 18। तो याद रखिएगा ये हमारे अरुणाचल प्रदेश के लिए एक बहुत बड़ा बूस्टअप है। अरुणाचल प्रदेश जो है वो 12 जीआई टैग ले चुका है, डिटेल में कल हमने बताया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 3 ट्रिलियन की हमारे मार्केट कैपिटलाइजेशन को पार करने वाली सॉफ्टवेयर की पहली और दुनिया की दूसरी कंपनी बन चुकी है, माइक्रोसॉफ्ट, एप्पल, टीसीएस या टेस्ला। कल हमने आपको पूरी की पूरी लिस्ट बताई थी, आई होप सभी को याद भी होगा कि किस तरीके से 3 ट्रिलियन की अपनी आ, बोल सकते हैं कि इकोनॉमी को, मार्केट कैपिटलाइजेशन को उसने पार कर दिया है और ये कंपनी है। बहुत बढ़िया तरीके से याद रखिए माइक्रोसॉफ्ट, और ये उछाल इनके चैट जीटीपी में इन्वेस्टमेंट की वजह से आ रहा है, ऐसा बहुत सारे इकोनॉमिस्ट बोल रहे हैं। तो ये नंबर ऑप्शन सही है। दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी है एप्पल और दूसरे नंबर पे आ जाती है माइक्रोसॉफ्ट। तो आगे चलते नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2030 तक हमने हाँ gasification in coal, coal coal gas के लिए कितना टारगेट रखा है, कितना टारगेट है, कितना मिलियन टारगेट है 2030 तक? 50 मैट्रिक टन है, 80 मैट्रिक है, 100 मैट्रिक है या 150 मैट्रिक टन है। तो लगभग 2028-29 तक हम क्या करने वाले हैं, ये प्लांट सेटअप करने वाले हैं। और ये सेटअप होने के बाद से हमने कल आपको उड़ीसा और वेस्ट बंगाल के दो प्लांट बताए थे। ये जो हमारा मैट्रिक टन में जो उत्पादन बढ़ जाएगा वो कितना है, तो 100 जितने लोग बोल रहे हैं 100 मैट्रिक टन्स, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी पे दिखाई दे रहा है 100 मैट्रिक टन्स। तो याद रखिए दो प्लांट को सेटअप करने के लिए टारगेट लिया गया है हमारा 28-29, और उसके बाद से जैसे प्रोडक्शन स्टार्ट होगा 100 मैट्रिक टन गैस, कोल गैस जो है वो हमारे बनने लगेंगी, जिसको हम लोग शॉर्ट में एसएनजी बोलते हैं, सिंथेटिक नेचुरल गैस। एसएनजी का फुल फॉर्म है सिंथेटिक नेचुरल गैस। बात क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, हाल में ही कंग्यांग के पास हमारे पंझेरवेरी गांव में 11वीं और 16वीं शताब्दी के ग्रंथम और तमिल दो हमारे शिलालेख दिखाई दिए। ये एक हमारे ऐतिहासिक लिपि है जो पूरे दक्षिण पूर्व एशिया और लार्जर पार्ट ऑफ तमिलनाडु में देखने को मिलेगी। केवल एक सही है, दो सही है, दोनों सही है, या इनमें से कोई सही नहीं है। तो दोस्तों कल हमने आपको एक रॉक इंस्क्रिप्ट के बारे में बताया था और सभी लोगों ने बोला था कि सर यहाँ पे हमारे जो ये इंस्क्रिप्ट है ये तमिल और संस्कृत को मिला करके बनाई गई एक इंस्क्रिप्ट है जिसको ग्रंथम बोलते हैं, कल के Current Affairs में थे। तो यहाँ पे दोनों स्टेटमेंट सही है, सी नंबर ऑप्शन जितने लोग बोल रहे हैं जवाब बिल्कुल सही है, तो मैं सी नंबर के ऊपर टिक करता हूं, आगे बढ़ जाता हूं। अगला क्वेश्चन है हलवा समारोह, मतलब आपने कल हलवा सेरेमनी के बारे में देखा था, ये फंक्शन जो है बेसमेंट ऑफ साउथ ब्लॉक में हुआ। ये हमारे ट्रेडिशनल कल्चर है जो कि बजट के फाइनलाइज होने के समय किया जाता है। केवल एक सही है, दो सही है, दोनों सही है, या इनमें से कोई स्टेटमेंट नहीं सही है। तो दोस्तों बजट की सरगर्मी काफी तेज हो गई है। आज के भी हमारे Current Affairs में बजट को लेकर के हम बात करने वाले हैं और यहाँ पे जो सबसे सही उत्तर है ये दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे सही है। C number option is a correct answer 100%। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट हमारे सामने क्या क्वेश्चन है, हाल में ही मेलानिस्टिक जो टाइगर सफारी है ये कहां पर स्थापित की जाती है? मेलानिस्टिक टाइगर्स वो होते हैं जिनके ऊपर जो ब्लैक कलर की जो धारी होती है वो मोटी होती है और वो हमारे लिए काफी महत्वपूर्ण टाइगर है। एक तरीके से बहुत ही रेयर रेयर जो है वो हमारे स्पीसीज होते हैं टाइगर्स की। ये टाइगर सफारी कहां पर बन रही है? मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटक, उड़ीसा। तो हमारे यहाँ पर भीतर भीतरकनिका नेशनल पार्क है अंजलि, जहां पर हमको ये जो टाइगर्स है देखने को मिलते हैं और ये आपको उड़ीसा में बन रही। तो पहली हमारे कौन सी, तो याद रखिएगा मेना मेलानिस्टिक जो टाइगर्स की सफारी है ये उड़ीसा में बन रही है। B number option is a correct answer. याद रखिए भारत की पहली रामसर साइट, कल मैंने आपको होमवर्क में भी पूछा था, जो चिल्का झील है वो भी आपको उड़ीसा में देखने को मिलेगी, जो कि 1981 में हमारी रामसर साइट घोषित की गई थी। दोस्तों ये थे हमारे कल के Current Affairs पर आधारित MCQs जो आप लोगों ने बढ़िया तरीके से देखे और बनाए। आज के हम सेशन में बात करेंगे कल घोषित किए गए पद्म अवार्ड्स की, साथ ही साथ रिजर्व बैंक की। देखिए रिजर्व बैंक ने पंचायत राज फाइनेंस रिपोर्ट बनाई है जिसके ऊपर आज हम डिस्कस करने वाले हैं। हमारे यहां पर जो 80 हमारे सिपाही हैं जिनको गैलेंट्री मेडल्स दिया जा रहा है, वो किनको किस तरीके से डिवाइड किया गया है वो भी बताएंगे। एक बहुत इंपॉर्टेंट है, टैक्स के पहले direct tax to GDP ratio launch किया गया है जो अपने चरम पर पहुंच चुका है। मतलब इंडिया के लोग टैक्स देने के मामले में काफी ज्यादा आगे निकल गए हैं 2013 की तुलना में, ये भी रिपोर्ट डिस्कस करेंगे। फ्रीडम सिटी लंदन अवार्ड दिया गया है अजीत मिश्रा जी को, कौन है ये और क्या अवार्ड होता है बात करेंगे। देन उसके बाद से हमारे मार्स पर भेजा गया हेलीकॉप्टर को, जो कि हमारे नासा ने भेजा था 2021 में, उसका जो कनेक्शन टूट गया था वापस से रिकनेक्ट हो गया है। नासा के लिए एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू है। वुलर लेक में बहुत सारे प्रवासी पक्षी आए हैं, उनकी भी बात करेंगे, वुलर लेक की भी बात करेंगे और एनवायरमेंट की बात करेंगे। तो खान साहब आई होप आवाज मेरे तक बहुत बढ़िया तरीके से आपकी, मेरी आवाज आप तक पहुंच रही होगी। तो चलिए इन सारे के सारे चीजों को हम यहाँ बहुत अच्छे ढंग से करते हैं और एक एक क्वेश्चन को डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले पद्म अवार्ड्स की।
तो पद्म अवार्ड्स जो दिए जा रहे हैं वो किनको दिए गए हैं, याद रखिए 26 जनवरी को अनाउंसमेंट किया जाता है और ये अवार्ड इस बार किनको दिया गया है, किस तरीके से डिवाइड किया जा रहा है वो हम देखते हैं। तो सबसे पहले 1954 में हमारे देश के जो सर्वश्रेष्ठ सम्मान है उनकी शुरुआत की गई थी, जिनमें सबसे बड़ा सम्मान होता है भारत रत्न, जो इस बार कर्पूरी ठाकुर जी को दिया जा रहा है, आप सभी लोगों को मैंने बताया था। देन उसके बाद से अगर आप देखेंगे भारत रत्न के बाद हमारे देश में आता है पद्म विभूषण अवार्ड, पद्म विभूषण अवार्ड और पद्म भूषण अवार्ड। देन उसके बाद से आता है पद्म श्री अवार्ड। तो इस तरीके से ये चार हमारे नागरिक के लिए दिए जाने वाले अवार्ड है, भारत रत्न, पद्म विभूषण, पद्म भूषण एंड पद्म श्री। तो भारत रत्न एक लोगों को दे दिया गया है, कर्पूरी ठाकुर जी, आई होप सभी लोगों ने देखा होगा और उसकी वजह से राजनीति भी काफी गर्म है। देन उसके बाद से पद्म विभूषण की बात करेंगे तो यहां पर सत्रह लोगों को ये अवार्ड, सॉरी पद्म विभूषण की अगर हम लोग बात करेंगे तो ये पांच लोगों को दिया जा रहा है, जो देश का दूसरा सबसे बड़ा सम्मान होता है। इन पांचों लोगों की बात करेंगे। फिर पद्म हमारे भूषण अवार्ड की बात करेंगे, जो तीसरे नंबर का सबसे बड़ा अवार्ड है, ये सत्रह लोगों को दिया जा रहा है। और फिर एक सौ दस ऐसे रिसिपिएंट है जिनको पद्म श्री अवार्ड से सम्मानित किया जा रहा है। कितने? एक सौ दस। तो आप देखिए पांच, सत्रह और एक सौ दस, ये रेशियो में पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्म श्री अवार्ड दिया जा रहा है। अब तुम्हारे अंदर क्यूरियोसिटी होनी चाहिए कि सर ये किनको अवार्ड दिया जा रहा है, तो चलिए यहां पर देख लेते हैं इस पूरी लिस्ट को। तो सबसे पहले आते हैं पद्म विभूषण की, जो ये पांच लोगों को दिया जा रहा है। उसमें आती है एक बहुत ही हमारे आ, बहुत ही उम्दा कलाकार, शायद आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने इनकी मूवीज भी देखी होगी, आपने नहीं तो आपके पापा और मम्मी तो इनको अच्छे ढंग से जानते होंगे। नाम है वैजयंती माला। तो वैजयंती माला 87 इयर्स की हो चुकी हैं और ये सबसे पहला नाम आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। 13 साल की उम्र से ये तमिल तमिल फिल्म इंडस्ट्री में कदम रखा और उसके बाद से ये हर उस ऊंचाई को छुआ जहां पर एक एक्ट्रेस को जाना चाहिए। दूसरे नंबर पे आते हैं वन एंड ओनली, जिन्होंने शुरुआत की थी सुलभ शौचालय की, सुलभ इंटरनेशनल के संस्थापक, स्वच्छता स्वच्छ भारत के एम्बेसडर, और पिछले साल इनकी हमारे 15 अगस्त के दौरान मृत्यु हुई थी। देखिए इनकी जो मृत्यु है वो भी बड़े शानदार दिन पे हुई है। तो 15 अगस्त सन 2023 को ये हमारे बीच में नहीं रहे। और विद्येश्वर पाठक जी हैं, सुलभ इंटरनेशनल के संस्थापक, बिहार मिथिला के रहने वाले हैं, रहे हैं बिहार मिथिला से, और उसके बाद से पूरे देश को इन्होंने गौरवान्वित किया है। तो दूसरे नंबर पे ये है, मरणोपरांत इनको दिया जा रहा है। फिर आते हैं चिरंजीवी, शायद आप इनके बारे में जानते होंगे। चिरंजीवी भी एक बहुत बढ़िया तरीके से हमारे देश के लोगों को एंटरटेन करते हैं। देन उसके बाद से वेंकैया नायडू हमारे देश के <clears throat> आ, बिल्कुल तेरहवें नंबर के उपराष्ट्र उपराष्ट्रपति रहे, तेरहवें नंबर के ये हमारे क्या थे, वाइस प्रेसिडेंट थे, और बहुत बढ़िया तरीके से इन्होंने हमारे बीजेपी को लीड किया था, अध्यक्ष रह चुके थे, तो इनको भी दिया जा रहा है पद्म विभूषण अवार्ड, वेंकैया नायडू जी। देन उसके बाद से आते पांचवें नंबर पे पद्मा सुब्रमण्यम। पद्मा सुब्रमण्यम एक भारतनाट्यम की डांसर है और कई सारे चीजों में ये अपने हुनर दिखा चुकी है, जैसे ये कोरियोग्राफी, शिक्षिका, इंडोलॉजिस्ट एंड देन उसके बाद से लेख, लेखिका की भी बन चुकी हैं। तो काफी बढ़िया तरीके से इनका जो कैरियर रहा है पद्मा सुब्रमण्यम का, इनको भी पद्म विभूषण से सम्मानित किया जा रहा है। तो याद रखिएगा वैजयंती माला, चिरंजीवी, विद्येश्वर पाठक जी, एम वेंकैया नायडू और फिर उसके बाद से आप देख सकते हैं पद्मा सुब्रमण्यम, ये हमारे पांच देश का दूसरा सर्वोच्च सम्मान जीते हैं जिनका नाम है हमारे पद्म विभूषण। अब हम बात करते हैं पद्म भूषण की, तो ये सत्रह लोगों को दिया जा रहा है। तो दोस्तों हम लोगों ने कल बात की थी हमारे भारत की पहली सुप्रीम कोर्ट की जज कौन है, तो वो थी फातिमा बीबी। तो देखिए इनकी मृत्यु के बाद जो फातिमा बीबी है यहाँ पर पद्म भूषण अवार्ड से सम्मानित हो रही है। तीसरा अवार्ड ये है हमारे भारत रत्न, पद्म विभूषण और ये है पद्म भूषण। ये देखिए हमारे सबसे पहले आप देखेंगे तो कौन कौन इस लिस्ट में फातिमा बीबी जी हैं, देन उसके बाद से हमारे एच एन कामा जी हैं, देन उसके बाद से मिथुन चक्रवर्ती हैं, देन उसके बाद से सीताराम जिंदल हैं, श्री जोंग लियू हैं, देन उसके बाद से अश्विनी बालचंद्र मेहता है, देन उसके बाद से सत्यव्रत मुखर्जी हैं, श्री राम नाइक हैं, तेजस मधुसूदन पटेल हैं, देन उसके बाद से हमारे ओनचिन राजगोपाल जी हैं। तो इस तरीके से ये हमारे पद्म भूषण अवार्ड सत्रह लोगों को दिया गया है। देन उसके बाद से अगर आप देखेंगे यहाँ पे हमारे श्री दत्तात्रेय है, जिनको आप जानते ही होंगे, श्री दत्तात्रेय एम राजदत्त, ये भी काफी बढ़िया तरीके से एक्टिंग में आगे थे। देन उसके बाद से श्री हमारे टोंगडन रिम्पोचे हैं जो कि लद्दाख से आते हैं, इनको मृत्युपरांत दिया जा रहा है। श्री प्यारेलाल शर्मा है महाराष्ट्र से, श्री हमारे सीपी ठाकुर है मेडिसिन से आते हैं सीपी ठाकुर जी, और ये बिहार से हैं। उषा उत्तप जी सभी लोग जानते हैं, बहुत बड़ी सिंगर हैं, इनको यहाँ पर वेस्ट बंगाल से हैं दिया जाता है। देन उसके बाद से हमारे विजयकांत हैं जो कि तमिलनाडु से हैं, इनको दिया गया। और कुंदन व्यास जी ये हमारे सत्रहवें नंबर के जो महाराष्ट्र से हैं। तो ये लिस्ट छह नंबर से शुरू हो रही है, मतलब शुरू के पांच हमारे पद्म विभूषण से विजेतित हैं और ये सत्रह लोग जो है ये पद्म भूषण मिला है इनको। फिर से देखेंगे फातिमा बीबी जी हैं, मृत्यु उपरांत कितने लोगों को मिला है, अब ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है। तो ये देखिए फातिमा बीबी जी हैं, उसके बाद से सत्यव्रत मुखर्जी जी दो हो गए, देन उसके बाद से हमारे श्री टोंगडन रिम्पोचे जी हैं तीन हो गए, देन उसके बाद से श्री हमारे विजयकांत जी हैं चार हो गए। तो चार लोगों को हमारे मृत्यु उपरांत मिला है, बाकी के तेरह लोग हैं जो अब लगातार काम कर रहे हैं। तो याद रखिए हमारे श्री एच एन सी कामा जी जो महाराष्ट्र से है, मिथुन चक्रवर्ती बहुत इंपॉर्टेंट है, मिथुन चक्रवर्ती पद्म भूषण, सीतालाल जिंदल पद्म भूषण, श्री जोंग लियू पद्म भूषण, अश्वनी बालचंद्र मेहता पद्म भूषण, श्री सत्यव्रत मुखर्जी पद्म भूषण, राम नाइक पद्म भूषण, श्री तेजस मधुसूदन पटेल पद्म भूषण, श्री ओ आर राजगोपालाचारी पद्म भूषण। देन उसके बाद से आप देखेंगे श्री दत्तात्रेय और राजदत्त ये भी हमारे पद्म भूषण, श्री टोंगदंग रिम्पोचे, देन श्री प्यारेलाल शर्मा जी, श्री चंद्रेश्वर सीपी ठाकुर, उषा उत्तप, विजयकांत जी और श्री कुंदन व्यास जी। तो इस तरीके से ये हमारे पद्म भूषण विनर हैं। याद रखिएगा एग्जाम में प्रश्न पूछेगा ये लिस्ट आपको पीडीएफ में मिल जाएगी, आज आपको याद होनी चाहिए। अब दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता होगा कि ये हमारे जो देश के सर्वोच्च पुरस्कार है पद्म पुरस्कार, ये तीन कैटेगरीज में होते हैं जो आप लोगों ने देखे। पद्मश्री अवार्ड 110 लोगों को दिया गया है, 110 जो है वो पद्मश्री अवार्ड इस बार दिए गए हैं, ठीक है। इन पुरस्कारों में अगर आप देखेंगे तो पद्म भूषण जो है वो हमारे विशिष्ट सेवा और पद्मश्री किसी भी सेवा के लिए दिया जाता है, जबकि पद्म विभूषण हमारे असाधारण और विशिष्ट सेवा के लिए दिया जाता है। 26 जनवरी को ये हमेशा दिया जाएगा, 26 जनवरी को अनाउंस किया जाएगा, अनाउंस किया जाएगा, दिया नहीं जाएगा, अनाउंस किया जाएगा किसको किसको मिला, और ये 1954 में देना शुरू किया गया था, ठीक है, याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं एक इंपॉर्टेंट रिपोर्ट की जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने घोषित की, और मुझे लगता है ये काफी काफी जरूरी था इस रिपोर्ट के ऊपर हमारे डिस्कस करना। तो दोस्तों हमारे यहाँ पर पंचायत को बनाया गया। आप सभी को पता है कि हमारे देश के आर्टिकल नंबर किसमें, जल्दी से कमेंट करके बताना है कौन से आर्टिकल में हमारे देश में पंचायत का जिक्र है। तो याद रखिएगा हमारे देश में आर्टिकल नंबर 240, हमारे देश में सबसे पहला जो आर्टिकल है वो है आर्टिकल नंबर 40, जहां पर पंचायत होनी चाहिए यह जिक्र किया गया। फिर उसके बाद से आर्टिकल नंबर 243 से लेकर के 243 ओ तक में हमारे पंचायतों की अलग-अलग चरणों को अलग-अलग आर्टिकल्स में लिखा गया, जो हमारे अमेंडमेंट नंबर, कौन सा अमेंडमेंट था ये, संविधान संशोधन नंबर 73वां था जो हमारे देश में जोड़ा गया। कौन से साल में, तो याद रखिएगा 1991 दिसंबर में यह पास हुआ था और उसके बाद से इसको लागू किया सबसे पहले 24 अप्रैल को हमारे दो, अ, नाइनटीन नाइनटी, 24 अप्रैल 1900 हमारे बानवे में इसको सबसे पहले लागू किया था मध्य प्रदेश ने। मध्य प्रदेश ने ये जो हमारे देश की आर्टिकल्स है और इसको शेड्यूल की अगर हम लोग बात करते हैं, जिस शेड्यूल में आप पंचायत को जोड़ता हुआ देखेंगे वो शेड्यूल नंबर था ग्यारहवां। ग्यारहवां शेड्यूल को सबसे पहले लागू किया था मध्य प्रदेश ने। इसीलिए हम लोग पंचायती राज को किस दिन सेलिब्रेट करते, 24 अप्रैल को सेलिब्रेट करते। आपको एक और चीज याद रखना है कि हमारे देश में जो सबसे पहली पंचायत थी, इस शेड्यूल के अकॉर्डिंग नहीं, हमारे देश की जो सबसे पहली पंचायत थी वो राजस्थान में बनी, और राजस्थान का जो हमारा कौन सा नागौर डिस्ट्रिक्ट है, यहां पे सबसे पहली पंचायत बनी थी। तो 2 अक्टूबर सन 1959 को सबसे पहली पंचायत बनी थी, और लेकिन शेड्यूल 11वीं के अनुसार जो सबसे पहली पंचायत बनी थी वो थी मध्य प्रदेश में। अब यहां पर पंचायतों के लिए अलग-अलग बात बताई गई और पंचायतों के आर्टिकल नंबर 243 एच और आई में आप साफ तौर पे पढ़ पाएंगे इनके पैसे की, मतलब ये जो हमारे अलग-अलग काम कर रहे हैं, 29 डिपार्टमेंट इनको दिए गए, पीने के पानी से लेकर के स्वच्छता तक, एजुकेशन से लेकर के वहां पर हमारे एडमिनिस्ट्रेशन तक, सारे काम जो इनको दिए गए उसमें पैसा कैसे आएगा ये 243 एच और आई में बताया गया।
अब आरबीआई ये रिपोर्ट बोल रही है कि हमारे पंचायतों को जो केंद्र सरकार और राज्य सरकार के ऊपर डिपेंडेंसी है उसको खत्म करनी चाहिए, कम करना चाहिए एटलीस्ट, क्योंकि वो ज्यादातर उनका जो पैसा है वो केंद्र सरकार और राज्य सरकार से लेते हैं ग्रांट के रूप में, है ना। अपना कोई भी उनका सेल्फ जनरेशन इनकम नहीं है और कोई भी ऐसी बॉडी जो खुद से पैसा क्रिएट नहीं कर रही है वो दूसरे के ऊपर बोझ बन जाती है। तो आरबीआई साफ तौर पर यह बोल रहा है कि पंचायतें हमारे ऊपर बोझ है। अब आप में से कई सारे लोगों का मत अलग-अलग हो सकता है, लेकिन आरबीआई ने सिंपल सा बोला कि panchayat should cut dependency on the centre and state. आपको अपने ऊपर जो है वो आत्मनिर्भर बनना पड़ेगा। इस रिपोर्ट में आप देखिए, हमारे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने सबसे पहले ये हमारे finance of the Panchayati Raj institution report को तैयार किया है। अब इन्होंने बताया कि हमारे यहाँ पे जो वेस्ट बंगाल है वो सबसे ज्यादा, लगभग अगर देखेंगे तो 25.14 लाख ये हमारे एवरेज पंचायत पर खर्च करता है, और सबसे कम देखोगे तो गुजरात खर्च करता है मात्र 3.34 लाख, है ना। इस रिपोर्ट में बताया गया कि वेस्ट बंगाल इज स्पेंडिंग 25.14 लाख ऑन पंचायत, जबकि ये गुजरात में आप देखोगे तो सिर्फ 3.34 लाख है जो पंचायत पर खर्चा किया जा रहा है। लेकिन अगर आप देखेंगे यहां पर इतना पैसा इनको दिया जा रहा है, ये पैसा लाख रुपए में है। हर पंचायत को 2000 हमारे आ, देखोगे तो 22-23 में 57 लाख पश्चिम बंगाल को मिल रहा था, जबकि यही पैसा जो हमारे इक्कीस, बीस इक्कीस में इकतालीस दशमलव आठ सात जो ये पैसा मिल रहा था पंचायतों को। तो यहां पे आप देखोगे तो पश्चिम बंगाल सबसे ज्यादा पंचायतों में पैसा खर्च कर रहा है, उसके बाद से बिहार आता है, हिमाचल प्रदेश, झारखंड, महाराष्ट्र, राजस्थान, गुजरात, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, पंजाब और हरियाणा। लेकिन 2024-25 में ये आंकड़ा अभी तक देखोगे तो 25.14 है, मतलब ये जो आंकड़ा है 2000 हमारे 23-24 का ये आंकड़ा आप देख पा रहे होगे। अब दोस्तों यहां पे आप देखेंगे मध्य प्रदेश ने सब, मध्य प्रदेश का भी यहां पे आंकड़ा लिखा हुआ है कि मध्य प्रदेश ने यहां पर हमारे 3.92 लाख खर्च किए हुए। मध्य प्रदेश जो है वो हमारे पंचायतों पर 3.92 रुपीज हर पंचायत के ऊपर ऑन ऑन एवरेज खर्च कर रहा है। अब यहां पे आप देखिएगा देश के कुल 2,55,623 ग्राम पंचायतों में 95% का जो खर्चा है ये सरकारों से, सेंटर गवर्नमेंट और हमारे स्टेट गवर्नमेंट से चल रहा है। इस रिपोर्ट में यह बताया गया कि हमारे यहां पर जो टोटल 2,55,623 ग्राम पंचायत है उसके पास जो पैसा आ रहा है वो 95% गवर्नमेंट्स दे रही है, या तो सेंटर या तो स्टेट। उनके पास जो खुद का पैसा जो ज्यादा होना चाहिए वो सिर्फ 1.1% है, जिसको वो अपने स्थानीय टैक्स या बाकी शुल्क के जरिए जुटा पा रहे हैं। मतलब उनके पास ये जो पैसा केवल 1.1% है, इसको इंक्रीज करने के लिए आरबीआई बोल रहा है कि ये पैसा बहुत कम है। इसके अलावा करीब 3.3% वो ब्याज की कमाई और हमारे जो बाकी के गैर राजस्व उसके जरिए कमा पा रहे हैं, तो ये भी अगर बढ़ जाएगा, ये दोनों को इंक्रीज, मतलब उनकी सेल्फ इनकम जो है वो इंक्रीज होनी चाहिए, ये वो डिमांड की जा रही है।
ठीक है, याद रखिएगा ये जो हमारे पूरा का पूरा जो हमारी पंचायतों में आप देखोगे तो दो लाख पचपन हजार छह सौ तेईस ग्राम पंचायतों में ये हमारे रिपोर्ट तैयार की गई है। ठीक है, मध्य प्रदेश और राजस्थान यहां पर पूरी तरह से केंद्र और राज्य सरकार से अगर हम पैसे की बात करें तो सबसे ज्यादा मध्य प्रदेश और राजस्थान की पंचायतों को पैसा दिया जा रहा है। सबसे ज्यादा खर्चा तो पश्चिम बंगाल कर रहा है पंचायतों के ऊपर, लेकिन सबसे ज्यादा जो केंद्र सरकार और राज्य सरकार ग्रांट दे रही है वो इन दो राज्यों को दे रही है, ये इन दो राज्यों को दिया जा रहा है। आंध्र प्रदेश जो है वो सबसे ज्यादा डिपेंडेंसी वाली, मतलब खुद से वो खर्चा चलाने वाली है। इसने 92% जो खर्चा खुद से चला रही है वो आंध्र प्रदेश है। मतलब सबसे ज्यादा जो गवर्नमेंट से पैसा ले रही है वो है मध्य प्रदेश और राजस्थान की पंचायतें, लेकिन जो खुद से अपने अपने यहाँ की जो पंचायत चला रही है वो है कौन? हमारी आंध्र प्रदेश। 92% ये खर्चा स्वयं निकाल रही है यहाँ की पंचायतें। तो ये भी आपको आंकड़े याद रखना है। महाराष्ट्र की पंचायत दूसरे नंबर पे आती है, ये 26%, मतलब देखिए कितना नीचे ड्रॉप आ रहा है, यहाँ पे 26% यहाँ पे खुद का खर्चा निकाल पाती है पंचायतें। तो काफी महत्वपूर्ण। अब देखिए ये पंचायतें कैसे पैसा निकालती हैं, यहाँ पर अलग-अलग तरीके के जो है वो मेले लगते हैं, अलग-अलग तरीके के यहाँ पे हमारे पार्क बनाए जाते हैं, उसमें लोग जब आते हैं तो वहां पे टैक्स होता है, वहां पे अलग-अलग तरीके के हमारे एंट्री फीस लगती है, वहां से ये पैसे निकालते हैं। इसीलिए आंध्र प्रदेश नंबर वन पे 92% जो पैसा है वो खुद से जनरेट कर रहा है, महाराष्ट्र दूसरे पे दिखाई दे रही है। जबकि मध्य प्रदेश और राजस्थान इनका डिपेंडेंसी सबसे ज्यादा है, ये इस आरबीआई की रिपोर्ट में बताया गया। ठीक है, तो काफी महत्वपूर्ण। अब यहाँ पे यह भी बताया गया कि हमारी जो पंचायतें हैं ये ज्यादा पैसा कहाँ खर्च कर रही हैं। तो हमारी जो पंचायतें हैं ये सबसे ज्यादा पैसा खर्च करती हैं हमारे क्लीन वाटर और सैनिटेशन में, मतलब सफाई और स्वच्छ पानी देने में सबसे ज्यादा पैसा खर्च हो रहा है। बाकी का पैसा अगर आप देखेंगे हमारे पंचायती राज कार्यक्रम जो भी वो प्रोग्राम बनाते हैं 46% और परिवहन की सुविधाओं में 45% खर्च किया जा रहा है, मतलब रोड वगैरह देने में भी ये 45% पैसा खर्च कर रहे हैं पूरे देश का, अपनी पंचायत का। ठीक है, तो याद रखिए काफी महत्वपूर्ण है। तो सबसे ज्यादा क्लीन वाटर और आपके सफाई में पैसा खर्च किया जाता है पंचायतों में। और अगर बात करते हैं गवर्नमेंट के पैसे की तो 46% वो अलग-अलग प्रोग्राम में खर्च कर रहे हैं और 45% ट्रांसपोर्टेशन में पैसा खर्च किया जा रहा है। चलिए, तो अभी हम लोगों ने पद्म अवार्ड्स की बात की थी, पंचायती राज की रिपोर्ट देखी जो कि आंकड़े थोड़े से चौंकाने वाले हैं, जिसमें आरबीआई ने साफ तौर पे ये इंस्ट्रक्ट किया है कि भैया पंचायतों को खुद से ही चलानी चाहिए अपनी पंचायतों को, जो उनकी डिपेंडेंसी है वो ज्यादातर स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर है, उसको समाप्त करना चाहिए और खुद से पैसा जनरेट करना चाहिए। मतलब पंचायत भी अब अपने गांव वालों के ऊपर टैक्स लगाए, ये सिंपल सी बात है, जैसे आंध्र प्रदेश यहाँ पे क्रिएट कर रहा है।
चलिए आगे चलते हैं और बात करते हैं यहाँ पे वीरता पुरस्कार के। तो 80 ऐसे हमारे आर्म फोर्स के वीर जवान हैं जिनको ये वीरता पुरस्कार दिया गया। 26 जनवरी को आप देख पा रहे होंगे, जिसमें से 12 ऐसे हमारे वीर जवान हैं जिनको ये मृत्युपरांत मतलब उनके शहीद होने के बाद दिया जा रहा है। याद रखिए हमारे यहाँ पर जब शांति की स्थिति रहती है जैसे अभी है ना, और युद्ध जब होता है तो दोनों केसेस में ये वीरता पुरस्कार अलग-अलग मिलते हैं, जो आगे आपको बताएंगे। तो अभी शांति की स्थिति में 6 कीर्ति चक्र दिए गए हैं, जिसमें से 3 मृत्युपरांत हैं, 16 शौर्य चक्र दिए गए हैं जिसमें से 2 मृत्युपरांत हैं, और उसके बाद से सेना मेडल दिए गए हैं 7, जिसमें से हमारे सेना मेडल दिए गए हमारे कितने 53, सॉरी तो सेना मेडल दिए गए 53 जिसमें से 7 मृत्युपरांत हैं, 1 नेवी एंड 4 हमारे एयरफोर्स मेडल दिए गए। तो टोटल 80 यहां पर आप देख पाएंगे। 6 कीर्ति चक्र है जिसमें से 3 मृत्युपरांत है, 16 शौर्य चक्र है, 2 मृत्युपरांत है, 53 सेना मेडल्स है जिसमें से 7 मृत्युपरांत है, उसके बाद से नेवी 1 है और 4 एयरफोर्स मेडल है जो इसमें दिए गए हैं। ठीक है, अब हम आगे चलते हैं और नेक्स्ट बात करते हैं कि हमारे यहां पर ये जो हमारे अलग-अलग जो लोगों को ये अवार्ड दिए गए, ये हमने बोला कि युद्ध के समय वॉर टाइम पे ये अवार्ड जो होते हैं, ये परमवीर चक्र सबसे बड़ा अवार्ड है जो कि 1955 में सबसे पहली बार दिया गया। फिर आ जाता है महावीर चक्र, ये दूसरा अवार्ड है। फिर वीर चक्र आता है जो आप यहां पर देखेंगे तीसरा अवार्ड। ये सारे 1950 से दिए जा रहे हैं। लेकिन शांति के समय मतलब अगर कोई युद्ध नहीं चल रहा है तो उस समय ये अवार्ड नहीं दिए जाएंगे, मतलब उस समय ये अवार्ड जो है वो नहीं दिए जाएंगे। फिर उसके बाद से कौन सा अवार्ड दिया जाएगा, वो अवार्ड दिया जाएगा अशोक चक्र, कीर्ति चक्र, शौर्य चक्र और सेना पदक। तो यहां पर हमारे अशोक चक्र जो है वो इस साल नहीं दिया गया है, हमने कीर्ति चक्र और शौर्य चक्र का आपको बताया। तो फिर से हम आपको यहाँ पे लेके चलते हैं जिससे आप अच्छी तरीके से समझ पाएंगे। तो हमारा जो अशोक चक्र है इस कंडीशन में सबसे बड़ा है, लेकिन हमारा जो अशोक चक्र है वो नहीं दिया जा रहा है। ठीक है, क्या दिया जाएगा, हमारे कीर्ति चक्र दिया गया 6 लोगों को, शौर्य चक्र दिया गया हमारे 16 लोगों को, 53 लोगों को सेना मेडल दिया गया है ना। फिर एक एयरफोर्स और एक चार चार एयरफोर्स और एक नेवी मेडल दिया गया। तो इस तरीके से 80 लोग हो गए। ठीक है, यहां पर देखेंगे तो भारतीय नौसेना के vice chief admiral Dinesh K Tripathi, भारतीय सेना उत्तरी सेना के commander lieutenant general Upendra Dwivedi और मध्य सेना commander lieutenant general N S Raj Subramani, दक्षिणी सेना के commander lieutenant general A K Singh को परम विशिष्ट सेवा पदक से सम्मानित किया गया। जबकि हमारे जो राकेश पॉल जी हैं, आप सभी लोग इनको जानते होंगे, ये डायरेक्टर जनरल है इंडियन कोस्ट गार्ड के, इनको अति विशिष्ट सेवा मेडल दिया गया। तो विशिष्ट सेवा मेडल और अति विशिष्ट भी आपको याद रखना है। तो जो हमारा विशिष्ट सेवा मेडल है यहां पर देखिए किनको किनको मिला है, तो इंडियन नेवी की तरफ से admiral vice admiral Dinesh K Tripathi है, ये देखिए नेवी की तरफ से। इंडियन आर्मी के नॉर्दर्न आर्मी कमांडर जिनका नाम उपेंद्र द्विवेदी है, ये दूसरे हो गए। Central army commander lieutenant general हमारे एनएस राजा सुब्रमणि, ये हमारे तीसरे हो गए। Southern army commander lieutenant general A K Singh, ये हमारे यहां पर आप देखोगे तो चौथे पांचवें हो गए, ठीक है ना। तो याद रखिए ये हो गए हमारे परम विशिष्ट सेवा मेडल। अब उसके बाद से आते हैं हमारे राकेश पॉल जी, मतलब ये क्या है, डायरेक्टर जनरल है इंडियन कोस्ट गार्ड के, और इनको मिल रहा है अति विशिष्ट सेवा मेडल, अति विशिष्ट सेवा मेडल। तो ये भी परम विशिष्ट और अति विशिष्ट भी आपको इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। अब उसके बाद से अगर हम यहाँ पे बात करते हैं हमारे यहाँ के जो, हाँ ये जो हमारे परम विशिष्ट सेवा मेडल, परम विशिष्ट सेवा medal will be awarded by the air marshal Vibhas Pandey, chief of maintenance command Indian air force. तो परम विशिष्ट सेवा मेडल भी देखेंगे तो ये किसको मिला हुआ है, तो ये मिला हुआ है एयर मार्शल विभास पांडे जी को, जो कि हमारे चीफ ऑफ मेंटेनेंस ऑफ हमारे इंडियन एयरफोर्स है, ये भी आपको याद रखना है। इसी तरीके से अगर आप देखेंगे तो कैप्टन हमारे Anshuman Singh army medical corps के हैं, 26वीं बटालियन पंजाब रेजिमेंट, ये हमारे हविलदार अब्दुल मजीद नौवां पैरा स्पेशल फोर्सेस यूनिट से हैं, और हमारे सेप पवन कुमार जो कि हमारे कहां से हैं, 55 राष्ट्रीय राष्ट्रीय राइफल से, इनको हमारे कीर्ति चक्र से सम्मानित किया गया है, जो हमारे देश का दूसरा पीस टाइम का अशोक चक्र के बाद सबसे बड़ा अवार्ड है। तो ये भी आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। कैप्टन अंशुमन सिंह मेडिकल कोर से हैं, 26वीं बटालियन पंजाब रेजिमेंट नौवां पैरा स्पेशल फोर्स के हवलदार जिनका नाम है अब्दुल मजीद, राष्ट्रीय राइफल्स के सिपाही हैं पवन कुमार, मरणोपरांत है, इनको दिया जा रहा है क्या, तो याद रखिएगा हमारे शौर्य मेडल। तो काफी, हाँ ये हमारे कीर्ति चक्र से सम्मानित है, तो काफी महत्वपूर्ण है ये सारे के सारे अवार्ड आपके एग्जाम में पूछ सकता है कितने कितने किसको मिल रहे हैं। अब देखिए बजट आने वाला है और budget is very important, very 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 important होता है। बजट से बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। शुरुआत हो चुकी है, हलवा सेरेमनी कल हम लोगों ने देखा था और आज देखने वाले हैं अंतरिम बजट। वो बजट होता है जो कोई गवर्नमेंट का सेशन खत्म होने वाला है, लोकसभा भंग होने वाली है, तो जब तक ये लोकसभा के चुनाव नहीं हो जाएंगे, लोकसभा के जब तक चुनाव होकर के नए पीएम नहीं बन जाएंगे, नई गवर्नमेंट नहीं बन जाएगी, इस ड्यूरेशन में ये बजट चलेगा, है ना। और जैसे ही ये हमारी नई गवर्नमेंट बनेगी और जैसे ही पार्लियामेंट का पहला सेशन होगा, फिर से हमारा अंतरिम बजट आएगा जो कि अब उस पूरे साल के दौरान चलेगा। तो याद रखिए मोस्ट प्रोबेबली मई में हमारे यहां पर चुनाव होकर के नए पीएम बन जाते हैं, तो मई तक के लिए ये बजट रहेगा, मतलब ये गवर्नमेंट का अंतरिम बजट है, अंतरिम मतलब टेम्परेरी बजट बोल सकते हो, जो कि इस दौरान चलेगा। तो इस बजट के बारे में हम यहाँ पे जो अभी जो न्यूज में आया है ये बोला है कि इंडिया का जो डायरेक्ट टैक्स और जीडीपी रेशियो है ये पंद्रह हाँ पंद्रह सालों में सबसे हाई है, सबसे हाई दिख रहा है ये इनडायरेक्ट और जीडीपी रेशियो। तो देखिए इनडायरेक्ट टैक्सेस क्या होते हैं दोस्तों, इनडायरेक्ट टैक्सेस होता है हमारा वो टैक्स जिसको हम लोग डायरेक्ट इनकम डायरेक्ट जो है वो पे करते हैं। इनकम टैक्स हो गया, कॉर्पोरेट टैक्स हो गया, देन उसके बाद से वेल्थ टैक्स हो गया, ये हम लोग डायरेक्ट जाकर के गवर्नमेंट को पे करते हैं। जबकि हमारे जो इनडायरेक्ट टैक्सेस का जो सबसे बड़ा सोर्स है वो कौन सा है, तो याद रखिएगा वो है जी, हमारा कौन सा, हमारा जीएसटी। अगर आप देखोगे तो सबसे बड़ा सोर्स होता है हमारे इनडायरेक्ट टैक्सेस का। इनडायरेक्ट में जीएसटी आ गया, कस्टम ड्यूटी आ गया, तो खैर यही दो बड़े हमारे बचे हुए हैं। इसी तरीके से वैट होता है, वैल्यू एडेड, ये हमारे इनडायरेक्ट है। तो डायरेक्ट टैक्सेस जो हम डायरेक्ट गवर्नमेंट को पे कर रहे हैं उसका और जीडीपी का रेशियो अभी तक सबसे हाई है इन पंद्रह सालों में। तो चलिए देखते हैं इस न्यूज को डिटेल में। तो केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड ने एक रिपोर्ट में बताया कि हमारे भारत का जो शुद्ध डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन है वो 2013-14 में छह हजार छह लाख अड़तीस हजार पांच सौ छियानवे करोड़ था। ये देखिए दो हजार तेरह तेरह चौदह में हम छह लाख अड़तीस हजार पांच सौ छियानवे करोड़ रुपए का कलेक्शन करते थे, ये बढ़कर के एक सौ साठ दशमलव पांच दो परसेंट का हो गया। कितना? एक सौ साठ दशमलव पांच दो परसेंट हो गया है, जो कि सीधे सीधे अगर आप देखोगे तो सोलह लाख तिरसठ हजार छह सौ छियासी हो गया। मतलब जो छह लाख हो रहा था वो बढ़ करके सोलह लाख तिरसठ हजार हो चुका है। तो ये जो ग्रोथ है वो लगभग एक सौ साठ दशमलव पांच दो परसेंट की है। सौ परसेंट का मतलब होता है डबल होना, है ना। और अगर हम आप यहां पर देखेंगे तो ये हमारे बहुत ज्यादा हो रहा है, छह से सोलह परसेंट हो रहा है, तो एक सौ साठ परसेंट की ग्रोथ है। याद रखिएगा हमारे यहां पर जो direct tax to GDP ratio होता है ये हमारे बताता है कि जो जीडीपी है, मतलब देश की जो टोटल हमारे प्रोडक्शन हो रहा है उसमें से कितना हिस्सा हमारे टैक्स के रूप में आ रहा है। मतलब कई बार प्रोडक्शन तो ज्यादा होता है बट लोग इकोनॉमिकली एक्टिव नहीं होते हैं और वो टैक्सेस नहीं पे करते हैं। तो जीडीपी के साथ हमारे देश का जीडीपी तो बढ़ ही रहा है, लेकिन indirect tax, sorry direct taxes भी बढ़ रहे हैं, जिसका मतलब ये है कि हमारे देश के जो लोग हैं वो हमारे इकोनॉमी आउटपुट में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। याद रखिएगा जो हमारे अगर आप देखोगे तो पंद्रह साल में अपने सबसे उच्चतम पर है, यहां पर छह दशमलव एक पांच प्रतिशत लोग ऐसे हैं जो कि हमारे इनडायरेक्ट टैक्सेस में इन्वॉल्व हो रहे हैं। तो वित्तीय वर्ष के अंत में पंद्रह साल के ये जो रेशियो है जीडीपी टू हमारा आ, बोल सकते हैं कि डायरेक्ट टैक्सेस है छह दशमलव एक एक प्रतिशत है। याद रखिए जो हमारे प्रोडक्शन में इन्वॉल्व लोग अगर सौ हैं उसमें से हमारे छह दशमलव एक एक लोग ऐसे हैं जो डायरेक्ट टैक्स पे कर रहे हैं। डायरेक्ट का मतलब है या तो वो इनकम टैक्स पे कर रहे हैं, कॉर्पोरेट टैक्स पे कर रहे हैं डायरेक्ट गवर्नमेंट को। इनडायरेक्ट की तो मैं बात ही नहीं कर रहा हूं, डायरेक्ट गवर्नमेंट को पे कर रहे हैं, ये काफी महत्वपूर्ण है। याद रखिए पिछले हमारे जहां पर जो डायरेक्ट और जीडीपी का अनुपात था वो 6.3 था सात आठ में, उससे ये काफी ऊंचाई पर पहुंच चुका है। मतलब पंद्रह साल में ये काफी ऊंचा है। मतलब ये रेशियो अगर आप देखोगे तो हमारे देश की आबादी बहुत ज्यादा है, पॉइंट वन परसेंट भी लाखों को रिफ्लेक्ट करता है। तो ये रेशियो दो हज़ार सात आठ में जो था वो था 6.3 परसेंट, मतलब जीडीपी में इन्वॉल्व लोगों का 6.3 प्रतिशत लोग ऐसे थे जो डायरेक्ट टैक्स पे करते थे, इनकम टैक्स हो, कॉर्पोरेट टैक्स हो।
उनकी मैं बात कर रहा हूं। लेकिन यहां पे यह आंकड़ा देखिए छह दशमलव एक एक पहुंच गया है पंद्रह सालों में, जो अपने उच्चतम रिमार्क पर बैठा हुआ है। तो ये भी आंकड़े आपको याद रखने हैं, ठीक है। तो शुरू हो चुकी है, मैंने जैसे कि बोला कि हमारे यहाँ पर टैक्स की बातें, और आपको याद रखना है कि ये जो बजट है ये बड़े इंपॉर्टेंट है, एक एक पॉइंट आपका यहाँ से क्वेश्चन क्रिएट करेगा। अब देखिए यहाँ पर ये भी बता रहे कि लो टैक्स जीडीपी का मतलब है कि लो हमारे जीडीपी तो अच्छा क्रिएट कर रहे हैं लेकिन टैक्सेस कम आ रहे हैं, मतलब गवर्नमेंट को उससे जीडीपी बढ़ने का मतलब, प्रोडक्शन बढ़ने का मतलब क्या है, गवर्नमेंट को उससे क्या फायदा है, हमारे देश के लिए वो क्या फायदेमंद है, देश के लिए फायदेमंद है वहां से टैक्स। अगर उसको गवर्नमेंट को टैक्स वहां से मिल रहा है तो they can plan defence, they can plan अलग अलग तरीके की योजनाएं, वो ये कर सकते हैं, जिसकी वजह से ये जो हमारा हाई टैक्स और जीडीपी रेशियो होता है वो हमारे इकोनॉमिक ग्रोथ को दर्शाता है। ये साफ तौर पर बातें बोलना चाहते हैं उस रिपोर्ट में। तो आपके लिए सारी चीजें जानना इंपॉर्टेंट है। कितना भाई हमारा चल रहा है, याद रखिए छह दशमलव एक एक, ये direct tax to GDP ratio है। हमारा पिछला कितना था तो 6.3 था, ये 2007-8 की बात कर रहे हैं हम, 15 साल पुरानी बात को लेकर के आए हैं, तो ये अभी तक अपने हाईएस्ट मुकाम पे, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट हमारे सामने क्वेश्चन आता है, हाँ, prominent Indian lawyer receive the prestigious Freedom of the City of London award. Freedom of the City of London award किसको दिया गया है? इनका नाम है अजीत मिश्रा जी, ये एक लॉयर हैं और इनको ये अवार्ड से सम्मानित किया जा रहा है। याद रखना पड़ेगा आपको नाम, क्या नाम है इनका, तो ब्रिटेन में भारतीय मूल के एक प्रमुख है वकील जिनका नाम अजीत मिश्रा है। ये हमारे लॉ और जो हमारे पब्लिक सेक्टर के क्षेत्रों में बहुत बढ़िया तरीके से काम किए हैं लंदन में, और उनको इस काम के लिए Freedom of City of London award से सम्मानित किया जाता है। ये ब्रिटेन में रहते हैं, साफ तौर पे लंदन का अवार्ड है तो ब्रिटेन में रहते हैं, लेकिन इंडियन मूल के। और जब भी भारतीय मूल का कहीं पर भी कोई अवार्ड जीतेगा या कोई हमारा कहीं अपॉइंट होगा तो इंपॉर्टेंट आएगा, तो अजीत मिश्रा जी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ये जो प्रेस्टिजियस अवार्ड है ये nominated by the Chris Hayward, जो कि हमारे पॉलिसी चेयर हैं इस कॉर्पोरेशन ऑफ लंदन के, है ना, ऑन सर एंड सरमन जोशी, है ना, वाइस चेयरमैन है ये सिविक अफेयर्स के। याद रखिए Freedom of City London awards की स्थापना बारह सौ सैंतीस में की गई थी, फ्री मैन और सिटीजन के कॉन्सेप्ट को लेते हुए, है ना। तो याद रखिए बारह सौ सैंतीस में हमारे City of London, Freedom of City London की स्थापना की गई और उसी को याद करते हुए अवार्ड दिया जा रहा है। तो ये अवार्ड अजीत मिश्रा जी को दिया गया है, काफी इंपॉर्टेंट है। इसके पहले इस पुरस्कार को बड़े-बड़े लोग जीते, जैसे कि हमारे देश के प्रधानमंत्री नेहरू जी जीते हैं, यूनाइटेड किंगडम के पूर्व प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल, मार्गरेट थैचर। तो ये अवार्ड काफी बड़ा है, इसलिए देखिए बड़े-बड़े नाम यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं। याद रखिए सिंगापुर के पहले प्रधानमंत्री लू कुआन यू और दक्षिण अफ्रीका के पहले राष्ट्रपति नेल्सन मंडेला भी यहाँ पर हमारे इस अवार्ड में सम्मिलित हुए हैं। तो काफी इंपॉर्टेंट जाता है आपके लिए ये अवार्ड जिसको हम यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो बहुत बढ़िया तरीके से ये अवार्ड अजीत मिश्रा जी को दिया जा रहा है, याद रखिएगा। अब हम साइंस और टेक की बात कर लेते हैं।
हाँ, जो टैक्सेस डायरेक्ट हम गवर्नमेंट को देते हैं, मतलब उसमें कोई आपको कोई बिल में ऐड होकर के नहीं आएगा। मतलब इनडायरेक्ट टैक्सेस का मतलब हमने रेस्टोरेंट में खाना खाया, हमने पेट्रोल डलाया, हमने पेट्रोल के पैसे दिए, हमने कोई गवर्नमेंट को टैक्स नहीं किया। लेकिन जो डायरेक्ट टैक्सेस होते हैं, जहां पे अफसा का जो क्वेश्चन है हम बताना चाहेंगे, यहाँ पे डायरेक्ट टैक्सेस वो टैक्सेस होते हैं जो हमारे को स्पेसिफाई करना, भैया इतना टैक्स हमको वो टैक्स के रूप में देना, डायरेक्टली गवर्नमेंट को देना है, उसमें कोई भी आपके बिल में ऐड होकर के ये नहीं आएगा। इनडायरेक्ट टैक्सेस का मतलब है कि हम टैक्सेस दे रहे हैं हर एक चीज में, अगर हम माचिस की डिब्बी खरीदे उसमें भी टैक्स दे रहे हैं, बट वो टैक्स हमको नहीं रिफ्लेक्ट हो रहा है, हमने उसको बस दो रुपए दिया, माचिस की डिब्बी खरीदी, अब उसमें से उसका कुछ हिस्सा वो किसको देगा, गवर्नमेंट को देगा, जो भी बनाने वाला है। तो हम टैक्सेस पे करते हैं हर चीज पर, लेकिन डायरेक्ट टैक्सेस वो टैक्स होते हैं जो हम डायरेक्टली गवर्नमेंट को देते हैं, जो सर्टिफाइड क्राइटेरिया में आते हैं। जैसे कि अगर मैं बात करता हूं, अभी अगर आप देखेंगे हमारे इनकम टैक्स के लिए एक लिमिट बनाई गई कि पांच लाख से ज्यादा जिसकी इनकम है वो देगा। सिमिलरली कॉर्पोरेट टैक्स है। इसी तरीके से वेल्थ टैक्स वो टैक्स होता है जिसमें हम कोई संपत्ति खरीदते हैं उस पर देना पड़ता है, है ना। चलिए तो आगे चलते हैं, बात करें नासा के ये हमारे इनग्यूनिटी जो हेलीकॉप्टर है उसको वापस से कनेक्शन को लेकर के। तो हमारा जो ये हेलीकॉप्टर है ये नासा ने क्या किया था, इसको लॉन्च किया था 2021 में अपने परसिवरेंस जो रोवर था उसकी मदद से, और फिर उसके बाद से ये हवा में उड़ा था। तो दोस्तों ये इसके जो कनेक्शन है वो टूट गया था। इंजेनिटी हेलीकॉप्टर है और ये हेलीकॉप्टर को मार्स पर भेजा गया था 2021 में। ये हेलीकॉप्टर इसलिए भेजा गया है टेस्ट करने के लिए क्या मार्स पर कोई भी हमारे जैसे हमारे यहाँ पे हेलीकॉप्टर्स, एरोप्लेन्स है ना, एयर बसेस उड़ती हैं, तो क्या ये भी उड़ सकता है? तो बिल्कुल ये टेस्टिंग के लिए 2021 में नासा ने एक हमारे मिशन बनाया और उसमें अपने परसिवरेंस रोवर की मदद से उसने इस हेलीकॉप्टर को भेजा और इसको हम फ्लाई किया। फ्लाई सक्सेसफुल हो गया, ये फ्लाई किया तीस दस फीट की हाइट तक गया, 30 सेकंड तक इसने फ्लाई किया, है ना। लगभग इसका जो हमारे फ्लाई का एग्जैक्ट जो था वो था 39.1 सेकंड। तो ये हमारे 39.1 सेकंड तक फ्लाई किया। मार्स की सतह पर फ्लाई करना थोड़ा सा कठिन इसलिए क्योंकि वहां का जो एटमॉस्फेयर है थोड़ा सा हमारे थिन है रिस्पेक्टिवली हमारे किसके, हमारे अर्थ के। तो वो एटमॉस्फेयर को समझने के लिए ये टेस्टिंग की गई। लेकिन यहां पे कुछ आउटरेज आया और उससे कनेक्शन टूट गया, है ना। जो हमारा हेलीकॉप्टर था मार्स से, उससे कनेक्शन टूट गया और फिर उसके बाद से हमने देखा कि नासा ने वापस अपना जो मिशन है उस पे आगे बढ़े और वापस कल के दिन इन्होंने वापस से जो है वो अपना कॉन्ट्रैक्ट स्टैब्लिश कर लिया है इस हेलीकॉप्टर से, जो कि इनके लिए वापस एक बहुत बड़ा अचीवमेंट हो जाता है। तो <clears throat> ये Current Affairs में था, याद रखिएगा।
हम अगर इस बात करते हैं की fact of the Perseverance rover क्या है ये, तो हमारे नासा ने इस मिशन को 2020 में प्लान किया था। इस इस मिशन के तहत उन्होंने अपने फ्लोरिडा के जो कैनावेल हमारा लॉन्च स्टेशन है, है ना, कैप कैनावेल जो लॉन्च स्टेशन है, वहां से इन्होंने इस लैंडर को भेजा और फिर उसके बाद से ये मार्स पर पहुंचा। और उसके बाद से इसका मुख्य उद्देश्य था मार्स पर स्थित जो भी चीजें हैं, चाहे वहां की रॉक हो, वहां का एनवायरनमेंट हो, सारी चीजों को क्या करना, हमारे समझना। और फिर उसके बाद से रोवर को चट्टान मिट्टी के नमूने लेकर के ट्यूबों में बंद करेगा और भविष्य की तारीख में पृथ्वी पर वापस आने के लिए भी इसको प्लान किया गया है, है ना। तो ये काफी महत्वपूर्ण है, पृथ्वी पर लौटने के लिए उन्हें ग्रह की सतह पर छोड़ेगा, ये यहां पर प्लान किया गया है। लेकिन अभी जब हेलीकॉप्टर से कनेक्शन टूट गया तो काफी कुछ इस मिशन में बदलाव हुए, लेकिन एक अच्छी खबर कल आई जिसमें आप यहां पर देख पाएंगे। तो वापस इस मिशन को याद रखना है कि ये जो हमारा मिशन था 2020 में प्लान किया गया था मार्स पर, किसके द्वारा, नासा के द्वारा। अगला क्वेश्चन यहां पर है, एनवायरमेंट के लिए एक अच्छी खबर है। चार लाख माइग्रेटरी बर्ड्स जो है, बर्ड्स आए बुलर लेक कश्मीर झील में, जिसमें से सात नई प्रजातियां भी थी। तो ये हमारे बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है वुलर लेक के कॉन्सेप्ट में। तो वुलर झील में इस सदी में अब तक लगभग चार से पांच लाख प्रवासी पक्षी आ चुके हैं, जिसमें से सात नई प्रजातियां हैं। ये भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है वुलर लेक, और इसमें अगर आप देखेंगे तो ये जम्मू कश्मीर के बांदीपोरा जिले में आपको दिखाई देगी। यह कश्मीर घाटी के उत्तरी छोर पर स्थित है, श्रीनगर से 20 माइल उत्तर पश्चिम में आपको दिखाई देगी। इसकी कुल आप अगर एरिया देखेंगे तो 200 वर्ग किलोमीटर तक फैला हुआ है। इसकी लंबाई 24 किलोमीटर और चौड़ाई 10 किलोमीटर है। झील बेसिन का निर्माण टेक्टोनिक गतिविधियों से हुआ है और इसे झेलम नदी से पानी मिलता है, मतलब झेलम नदी से इसमें पानी आता है। याद रखिएगा। <clears throat> ये जो लेक है लगभग 1580 मीटर की ऊंचाई पर है। ये सतीसर झील का अवशेष भी इसको बोलते हैं प्राचीन काल में, ठीक है। तो ये एक छोटा सा द्वीप भी है इसके अंदर, आप वुलर लेक को देखेंगे तो इसके अंदर एक छोटा सा आइलैंड भी है जिसको हम लोग जेना लेक के नाम से भी जानते हैं, जिसका निर्माण राजा जैनमल अली अबी दीन के द्वारा कराया गया था। 1990 में इसको भारत की रामसर साइट भी घोषित कर दिया गया। तो वुलर झील में लगभग अगर आप देखेंगे तो कई सारे पक्षी एक सदी में वाप आए हुए हैं, है ना। तो चार से पांच लाख माइग्रेटरीज बर्ड आए हैं, जिसमें से सात नई स्पीसीज देखी गई हैं अभी तक में। तो काफी इंपॉर्टेंट जाता है इस सर्दियों में, काफी इंपॉर्टेंटली ये हमारे लिए। तो चार से पांच लाख पक्षियां आना एक सीजन में काफी महत्वपूर्ण जाता है, है ना। और ये रामसर साइट है जो कि आपके 1990 में रामसर साइट बनाई गई। तो चार से पांच लाख पक्षी आ रहे हैं, मतलब एनवायरनमेंट को लेकर के पक्षियों की जो नॉलेज होती है वो इंसानों से ज्यादा अच्छी होती है। इसीलिए सुल्तानपुर लेक जो कि हमारे गुरुग्राम में है, वहां पर इस बार माइग्रेटिव बर्ड नहीं आए। रीजन क्या था? दिल्ली का एनवायरनमेंट इतना खराब है, गुरुग्राम उससे लगा हुआ है, बहुत कम हो गई। लेकिन वुलर लेक में बढ़ रहे हैं, इसका मतलब एनवायरनमेंट जो है वहां का काफी सही है। और इसी से अंदाजा लगाया जा सकता है, कोई साइंटिफिक इक्विपमेंट, कोई भी हमारे इतना प्रिसीजन नहीं कर सकते जितना ये बर्ड्स कर सकते हैं, ठीक है। तो हम भी अभी हमारे पास में ही माइग्रेटिव बर्ड्स आते हैं बेलापुर में, नवी मुंबई में, तो कल हम भी गए वहां पे, बहुत सारे फ्लेमिंगोज जो कि काफी किलोमीटर से आते हैं चल करके, तो बहुत सारे फ्लेमिंगोज भी कल वहां पे आए, तो हम भी उस पॉइंट पर गए थे। हमको भी थोड़ा इन सारी चीजों का शौक है, तो काफी महत्वपूर्ण है। अगर आपको भी वक्त मिलता है तो आप भी, अगर आपके आसपास ऐसी जगह हैं जहां पर ऐसी घटनाएं होती है नेचर संबंधित, तो उसको जरूर एक्सप्लोर करिए, ठीक है। चलिए, तो रामसर साइट के बारे में अगर हम लोग बात करते हैं तो रामसर साइट की शुरुआत 1971 में रामसर कनेक्स रामसर कन्वेंशन के तहत हुई थी। Ramsar is a city of Iran, Iran का एक शहर है, और वेटलैंड जो हमारे साइट्स हैं उनको चिन्हित किया जाता है, उनको जिस तरीके से हमारे यूनेस्को अपनी कल्चरल और हमारे नेचुरल साइट्स को चिन्हित करता है, उसी तरीके से जो रामसर है वो अपने उन साइट्स को चिन्हित करता है जिनको उसको कंजर्व करना है। याद रखिएगा जो रामसर साइट सबसे पहली थी इंडिया में वो 1981 में चुनी गई थी। ये सबसे पहली फर्स्ट साइट थी जिसको हम किस नाम से जानते हैं, तो याद रखिएगा ये हमारे चिल्का झील और साथ ही साथ जो हमारे आ, बिल्कुल आ, भरतपुर का केवल देव घाना नेशनल पार्क है उसको भी आप यहां पर देखेंगे। तो चिल्का के साथ हमारा जो भरतपुर का केवल देव घाना नेशनल पार्क है, ये दोनों को पहली रामसर साइट घोषित किया गया था 1981 में, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। दो फरवरी को हम लोग रामसर वेटलैंड डे मनाते हैं, याद रखिएगा दो फेब को रामसर वेटलैंड डे मनाते हैं। हमारे देश में अभी तक 75 रामसर साइट्स हो चुकी हैं, 1981 से अभी तक 75 रामसर साइट्स हो चुकी हैं, जिनमें सबसे ज्यादा जो संख्या है वो तमिलनाडु की है। Tamil Nadu has 14 Ramsar site, 14 Ramsar site है। जबकि अगर हम लोग यहाँ पर बात करेंगे किसकी, तो हम लोग बात करेंगे उत्तर प्रदेश जो दूसरे नंबर पे, यहाँ पे 10 रामसर साइट्स हैं, याद रखिएगा। <clears throat> चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट हमारे सामने तो वुलर झील का चर्चा कर ली, अब हम लोगों ने MCQs करते हैं और ये MCQs क्या क्या पूछेंगे जो आज आपने पढ़ा है उसके ऊपर बातें करेंगे। चलिए जल्दी से देख लेते हैं। पद्म अवार्ड, गैलेंट्री अवार्ड बहुत इंपॉर्टेंट रहे आज के उसमें। तो 2024 में पांच पद्म विभूषण, 17 को पद्म भूषण, 110 हस्तियों को पद्म श्री अवार्ड दिया जा रहा है। पद्म विभूषण अवार्ड असाधारण और विशिष्ट सेवा के लिए दिया जाता है। कौन सा स्टेटमेंट सही है? तो मैंने आज आपको वो पांच हमारे बड़े विशिष्ट लोगों के बारे में बात बताया जिनको ये अवार्ड मिल रहा है। तो पांच पद्म विभूषण अवार्ड मिल रहे हैं, बिल्कुल सही है। सत्रह पद्म भूषण अवार्ड मिल रहे हैं, बिल्कुल सही है। 110 ऐसी पर्सनालिटीज है जो पद्म श्री जीत रही हैं। पद्म भूषण हमारे जो बिल्कुल एक्स्ट्राऑर्डिनरी और एक्सेप्शनल परफॉर्म करते हैं इन ऑल सेक्टर्स, उनको दिया जाता है। तो यहाँ पे दोनों स्टेटमेंट मुझे सही लग रहा है, तो बोथ स्टेटमेंट is correct. आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है। यहाँ पे आरबीआई की रिपोर्ट के अनुसार हमारे यहाँ पर, हाँ <clears throat> पंचायती राज संस्थान जो है ये आ, हमारे अपने ज्यादातर पैसे को गवर्नमेंट से ले रहा है। इनमें से कौन सी ऐसी पंचायत है जो एक राज्य 25.14 लाख रुपए खर्च करता है अपनी एक पंचायत पर, वो कौन सा है? पश्चिम बंगाल है, गुजरात है, बिहार है, मध्य प्रदेश है, जो इसको सबसे ज्यादा खर्च करने वाला राज्य बनाता है। याद रखिए, यहाँ पे मैं आपको कुछ बातें बताना चाहता हूं कि ये रिपोर्ट हमारे 22-23 के आंकड़ों के आधार पर बनाई गई है और आपको याद रखना है यहाँ पे जो सबसे ज्यादा खर्च करने वाला अपने पंचायतों पे वो है पश्चिम बंगाल, सबसे कम खर्च करने वाला है गुजरात। ज्यादा पूछेगा तो पश्चिम बंगाल, कम पूछेगा तो गुजरात। याद रखिएगा सबसे ज्यादा जो टैक्सेस और सेल्फ डिपेंडेंट हमारा स्टेट है वो है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश सबसे सेल्फ डिपेंडेंट हमारा स्टेट घोषित किया गया, लगभग 92% इसका जो पैसा है वो सेल्फ जनरेटेड है, जबकि हमारा जो सबसे ज्यादा डिपेंडेंट राज्य है उसमें मध्य प्रदेश और राजस्थान का स्थान हमारा आता है। राजस्थान और मध्य प्रदेश सबसे ज्यादा डिपेंडेंट राज्य हैं हमारे केंद्र सरकार और राज्य सरकार के ऊपर। तो ये कुछ आंकड़े जो आपको याद रखना है। यहाँ पे मैं पश्चिम बंगाल के ऊपर टिक करूंगा तो Paschim Bengal is absolutely correct answer. अगला क्वेश्चन है, द्रौपदी मुर्मू जी ने कल हमारे 80 वीरों को वीरता पुरस्कार की घोषणा की है। ये हमारे कितने जवानों को मरणोपरांत दिया जा रहा है? मैंने आपसे पूछा था ना कि भाई मरणोपरांत आपको याद रखना है, 12 है, यहाँ पे 16 है, 18 है या 20 है। तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे देश पर शहीद होने वाले इन जवानों को याद करना। और कल का दिन बड़ा विशिष्ट दिन होता है। यहाँ पे जो सही जवाब हो जाएगा, जितने लोग बोले हैं सर ऐसे 12 जवान थे जिन्होंने हमारे देश के ऊपर अपनी जान को न्यौछावर किया और उनको ये मरणोपरांत प्राइज दिया जा रहा है। 80 जवान टोटल है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, हमारे यहाँ पर जो direct tax to GDP ratio है उसमें इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है। हमारे यहाँ पर ये जो रेशियो है वो 6.11 हो चुका है डायरेक्ट टैक्सेस देने वाले जीडीपी क्रिएट करने वालों के रिस्पेक्ट में। याद रखिएगा हमारे 2013-14 में जो डायरेक्ट टैक्सेस हमने पूरा आ, बोल सकते हैं कि क्रिएट किया था, कलेक्ट किया था, वो था 6,38,000, जो कि अब 16,63,000 हो चुका है। ये कितना परसेंटेज ग्रोथ है यार, ये तो मुझे मैथ लग रही है, है ना, लेकिन हमने आपको बताया हुआ है, आंकड़े हमने याद कराए हुए हैं, 160% हो जाता है, है ना। तो ये 160% है, 6,38,000 से 16,63,000 करोड़, ठीक है, तो 160% का ग्रोथ है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, freedom of the city of London, इस अवार्ड से सम्मानित व्यक्ति कौन है? आपके सामने अजीत मिश्रा है, सुलह सिंह है, विशाल कनौजिया है या शिव कुमार पांडे है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन है freedom of the city of London award से सम्मानित कौन है? याद रखिए ये हमारे एक बोल सकते हैं कि अपनी law services and social services देने वाले व्यक्ति हैं, इनका नाम है हमारे अजीत मिश्रा जी, लंदन से अवार्ड लेके आए, ब्रिटिश भारतीय हैं, तो ये ए नंबर ऑप्शन आपका सही है।
यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, हमारे अमेरिका की अं, अं, अंतरिक्ष एजेंसी ने हमारे इंजेनिटी हेलीकॉप्टर से वापस से कनेक्शन स्टैब्लिश कर लिया है। ये हमारे नासा का परसिवरेंस रोवर से कनेक्ट हुआ है। आपको बताना है एक, दो, दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो 2021 में परसिवरेंस रोवर हमारा लैंड हुआ और उसके बाद से इससे हेलीकॉप्टर निकल करके लगभग उनतालीस सेकंड तक इसने ऊंचाई फ्लाइट की और ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट था, लेकिन कुछ आउटरीच की वजह से कनेक्शन टूट गया, लेकिन वापस से कनेक्शन स्थापित हो गया है। मुझे लगता है कि दोनों statement both one and two is correct answer, सही जवाब हो जाता है। अगला क्वेश्चन हमारे वुलर झील के ऊपर है। वुलर झील में हमने देखा कि लाखों की संख्या में हमारे जो प्रवासी पक्षी हैं वो यहाँ पे आए। ये भारत की सबसे बड़ी फ्रेश वाटर लेक है। ये रामसर साइट घोषित की गई 2003 में। तो कितना इंपॉर्टेंट हो जाता है स्टैटिक फैक्ट को जानना, क्योंकि जब चर्चा में है, देखिए स्टैटिक क्वेश्चन भी वही आते हैं, जियोग्राफी के क्वेश्चन भी वही आते हैं, इकोनॉमी के क्वेश्चन भी वही आते हैं जो चर्चा में रहते हैं, और लोगों को लगता है कि यार हमको पूरा ये गाथा पढ़नी है। अगर आप अवेयर है जितने भी पॉलिटिकली, जितने भी एनवायरमेंटली, जितने भी जियोग्राफिकली, हमारे जितने भी पॉलिटिकली के साथ साथ जो पॉलिटिकली मुद्दे होते हैं, अगर आप उससे अवेयर है तो you can definitely do the these type of question, क्योंकि ये जरूर कहीं ना कहीं चर्चा में होता है। आपने 1990 यहां पर देखा था, मैंने यहाँ पे 1990 किया और बाकी का क्वेश्चन नंबर वन बिल्कुल सही है। तो ये केवल एक नंबर स्टेटमेंट को सही बता रहा है। बहुत बढ़िया। तो आगे चलते हैं, कुछ स्टैटिक के क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, जवाब आपको देना है जल्दी से। <coughs> ठीक है, मेरी आठ बजे दूसरी क्लास है, तो जल्दी जल्दी सभी लोगों को पार्टिसिपेट करना है। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने ये है कि भारत की सबसे बड़ी रामसर साइट क्या है। पहली तो हमने देख लिया कि 1981 में चिल्का झील, उसके बाद केवल देव घाना को मिला, लेकिन हम पूछे सबसे बड़ी रामसर साइट कौन सी है। पोंग डैम है, रोपर लेक है, देन उसके बाद से सुंदरवन वेटलैंड है या चिल्का झील है। सबसे बड़ी साइट की हम बात कर रहे हैं, क्या होना चाहिए। तो हमारे पूरे इंडिया की सबसे बड़ी जो रामसर साइट है ये है सुंदरवन वेटलैंड। सुंदरवन वेटलैंड सबसे बड़ी रामसर साइट है। सी नंबर पे जो आपका लगा हुआ है, याद रखना है, वेस्ट बंगाल में है। अगला क्वेश्चन है, हमारे जो लक्षद्वीप है, आइलैंड ग्रुप ऑफ लक्षद्वीप, इनको आप क्या बोलेंगे? एक्यूमुलेशन ऑफ कोरल रीफ है, सॉइल सेडिमेंटेशन से बना हुआ है, वोल्केनो सब्सटेंस से बना हुआ है, या इनमें से कोई नहीं? कुछ और लग रहा है वो भी जवाब दे सकते हैं। तो यहाँ पे बहुत अच्छी तरीके से लोगों ने पिक करना शुरू कर दिया कि सर लक्षद्वीप हमने बहुत ज्यादा चर्चा में देखा, अरब सागर में आपको दिखाई देगा, ये कुछ हमारे 36 आइलैंड से मिलकर के बना हुआ है, 36 आइलैंड्स ये कोरल से बने हुए हैं, काफी महत्वपूर्ण है। Coral reef are right answer. जबकि मालदीव से 1000 आइलैंड से मिलकर बना हुआ है। उत्कल दिवस हम किस स्टेट के फाउंडेशन से संबंधित देखेंगे? उत्कल दिवस तेलंगाना है, उड़ीसा है, हिमाचल प्रदेश है या राजस्थान है? Utkal Diwas is related to the establishment of which of following. यहां पर लोगों का जवाब आना शुरू हो चुका है कि सर उत्कल दिवस हमने बहुत अच्छी तरीके से देखा है कि ये उड़ीसा, उड़ीसा एक नंबर पे दिखाई दे रहा है, तो Orissa is correct answer. Utkal Diwas हमारे उड़ीसा से संबंधित है। अब आपके सामने सहारा डेजर्ट आ जाता है। सहारा डेजर्ट जो कि हमारे पूरे वर्ल्ड का सबसे बड़ा डेजर्ट है, इसका टोटल एरिया कितना है?
आप यहाँ पे ऑप्शन देखिए आराम से और जवाब दीजिए, मैं बोलूंगा तो आप थोड़े कंफ्यूज हो जाएंगे। Take your time and give the answer. <clears throat> तो फिर से लोगों ने यहाँ पे जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर यहाँ पे जो थार हमारा इंडिया का सबसे बड़ा मरुस्थल है, इसी तरीके से हमारा जो सहारा है पूरे वर्ल्ड का सबसे बड़ा मरुस्थल है। कुछ इस तरीके से ये हमारे इन कंट्रीज में फैला हुआ है और ये हमारे जो एरिया है वो है 8.54 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर, जिसको पूरे वर्ल्ड का सबसे बड़ा मरुस्थल बना देता है। दोस्तों यहाँ पे एक हवा चलती है जिसका नाम है हरमटन। हरमटन यहाँ पे डॉक्टर विंड बोलते हैं, क्योंकि यहाँ इतनी गर्मी होती है कि ये जब विंड चलना स्टार्ट होती है तो गर्मी की वजह से जो हमारे क्या बन जाते हैं, बैक्टीरिया या वायरस क्रिएट होते हैं, वो इस हवा की वजह से समाप्त हो जाते हैं। तो हमारे जो डॉक्टर विंड है वो भी यहाँ पे हरमटन के नाम से जानी जाती है, जो सहारा में चलती है। चलिए तो आगे चलते हैं। नेक्स्ट हमारे सामने आता है आज का होमवर्क। एलिफेंटा केव्स जो कि हमारे देश की एक यूनेस्को हेरिटेज साइट है, ये आपको कहां पर देखने को मिलेगी? जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। कई लोग जवाब देने में थोड़ा सा लेट करते हैं, चलिए कोई बात नहीं हयात। जो लोग यहां पर इस क्वेश्चन का जवाब देंगे वो चैट बॉक्स में नहीं कमेंट बॉक्स में देंगे बढ़िया तरीके से। लेकिन आप भी अगर हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो आज का मौका है खास, क्योंकि जो रिपब्लिक डे था उसके आज हमारे सेल की समाप्ति हो रही है 27 तारीख को। तो आप कोई भी बैच हो, pcs का हो, हमारे टेस्ट सीरीज हो या इक्यावन सौ वाला MCQs बैच हो जो सिर्फ नाइन ट्रिपल ट्रिपल नाइन में मिल रहा है, इक्यावन सौ MCQs जीएस के हैं, वो आप अटेंड कर सकते हो आज ही। सिर्फ 27 जनवरी तक के लिए ऑफर है, जो डिस्काउंट है। कोर्सेज तो मिलेंगे लेकिन डिस्काउंट रेट पर आज ही। तो पीसी लाइव कूपन कोड का इस्तेमाल करिए, जुड़ जाइए। तो आज के लिए बस इतना ही। आज के बाद मिलते हैं कल सुबह सात बजे। आपके बैचेस में क्लासेस होंगी, जो लोग अपने अपने बैचेस में आते हैं उनके तो क्लासेस होंगी। तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद एंड टेक केयर।